हिंदी सिनेमा के लोकप्रिय अभिनेता अजय देवगन एक ऐसे कलाकार हैं जिन्हें हर किरदार को बहुत ही शानदार तरीके से निभाना आता है। फिर चाहे एक्शन हो, कॉमेडी हो, हर किरदार में इन्होंने अपने बेस्ट ही दिया है। इन्होंने दमदार अभिनय से भारत में नहीं बल्कि दुनिया भर में अलग पहचान बनाई। दोस्तों, आप इनके बारे में तो जानते हैं, इनकी पत्नी के बारे में जानते हो, कौन हो, क्या करते हैं, कैसी दिखती है। अगर आप भी ये बातें जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो के एंड तक बने रहें और और अभिनेता अजय देवगन के लिए वीडियो को लाइक तो कर दो। फिल्मी जगत के लोकप्रिय अभिनेता अजय देवगन का जन्म 2 अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ को दिल्ली में हुआ, इसलिए इनकी पढ़ाई भी वहीं पर हुई। बाद में इन्होंने मीठीबाई कॉलेज से दिल्ली में ग्रेजुएशन किया। अगर बात करें इनके अभिनय करियर की तो इन्हें बचपन से एक्टिंग करने का शौक था, इसलिए अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद इन्होंने अपने पिता से स्टंट सीखा और एक स्टंट अभिनेता के रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे में फिल्म फूल और कांटे से अपनी शुरुआत की। इसमें इन्होंने अपने अभिनय का शानदार प्रदर्शन किया और ये फिल्म सुपरहिट हो गई। इस फिल्म के बाद लोगों ने उनकी बड़ी तारीफ की, जिसके बाद इनको एक के बाद एक फिल्में मिलने लगी, जिसमें जिगर, संग्राम, विजयपथ, सुहाग, हकीकत और इश्क जैसी कई सुपरहिट फिल्में शामिल हैं। दोस्तों, आपको बता दें इन्होंने अब तक सौ से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है, जिनमें से ज़्यादातर फिल्में तो सुपरहिट ही हुई। ये फिल्मों में काम करने के साथ साथ एक प्रोडक्शन कंपनी भी चलाते हैं जिसका नाम अजय देवगन फिल्म्स है, जिसे इन्होंने दो हज़ार में स्थापित किया था। इन्होंने दो हज़ार आठ में फिल्म you me and हम के साथ फिल्म निर्माण में भी शुरुआत कर दी। बाद में राजू चाचा, हेलीकॉप्टर इला, बोल बच्चन, सन ऑफ सरदार और शिवा जैसी सुपरहिट फिल्मों का निर्माण किया। वर्तमान में ये अपनी आने वाली फिल्म तानाजी के प्रमोशन में बिजी है, जो दस जनवरी दो हज़ार बीस को रिलीज होने वाली है। अगर बात करें इस दमदार अभिनेता की रियल लाइफ पत्नी की तो इनकी पत्नी एक जानी मानी अभिनेत्री है जिसका नाम है काजोल। इन्होंने कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया है, जिसमें दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, my name is Khan, helicopter Ila, Ishq, Fanaa, प्यार तो होना ही था जैसी सुपरहिट फिल्में शामिल है। अगर बात करें इन दोनों की लव स्टोरी की तो इन दोनों की पहली मुलाकात फिल्म हलचल की शूटिंग के दौरान हुई। इस फिल्म में ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट काम कर रहे थे। फिल्म के दौरान ही इनको एक दूसरे से प्यार हो गया और एक दूसरे से इन्होंने जाहिर नहीं किया। इसके बाद इन्होंने एक और फिल्म प्यार तो होना ही था में एक साथ काम किया। यही वो फिल्म थी जिसके दौरान इन दोनों ने एक दूसरे को अपनी मोहब्बत का इजहार किया। फिर इन्होंने देर नहीं की, चौबीस फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को महाराष्ट्रियन तरीके से इन्होंने शादी कर ली। वर्तमान में जोड़ी बॉलीवुड की सबसे बेस्ट जोड़ी मानी जाती है। इनके दो बच्चे हैं, बेटी न्यासा और बेटा युग देवगन। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इन दोनों की जोड़ी बॉलीवुड में बेस्ट है या नहीं, हमें कमेंट में बताइए। और साथ ही बॉलीवुड से जुड़े और भी मसालेदार बातों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ना।